So it was a normal day in the market, उतना कुछ खास आज मार्केट पे देखने को मिला नहीं। अब हम देखेंगे कल यानी कि सेकंड ऑफ जुलाई को हम किस तरह से बैंक Nifty और Nifty में ट्रेड करेंगे, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाला है, सब कुछ ये वीडियो में हम ब्रॉडर टाइम फ्रेम से लेकर शॉर्ट टर्म में थोड़ा क्रिस्प पे डिस्कस कर लेंगे। तो hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. I hope you guys are doing absolutely fine. Okay, let's start with Nifty, उसके बाद हम बैंक Nifty में जंप करते हैं। अगर हम Nifty को डेली टाइम फ्रेम से देखना शुरू करते हैं तो जो ये रेंज का प्रोजेक्शन था लगभग अगर हम पकड़ के चलते हैं 4.7% के आसपास, अगर हम ठीक से देखेंगे जहां से ब्रेकआउट हुआ है वहां से मार्केट कितना परसेंट के आसपास गया है, अभी भी थोड़ा सा बाकी है ये एरिया तक, जो कि हो जाएगा 23,420 तक। तो कल को मार्केट अगर निकलता है, कल ही इमीडिएट में शॉर्ट करने के बारे में सोचूंगा नहीं, क्योंकि एक पोर्शन बाकी है। तो कल को अगर निकल जाएगा तो क्या हो सकता है, वो पोर्शन लेने के बाद फिर शॉर्टिंग के लिए आ सकता है। तो कैसे हम प्लान करेंगे, ये हो गया डेली में, ब्रॉडरली हम थोड़ा समझ लिए। अब थोड़ा सा हम फोर आवर में जाएंगे। फोर आवर में आप जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर गया, थोड़ा सा टाइम करेक्शन हुआ, चार चार घंटे का कैंडल ये एरिया के आसपास रुक गया, थोड़ा सा टाइम करेक्शन हुआ। अब मार्केट यहाँ पे या तो ये फ्रेशली ऊपर जा सकता है, या तो यहाँ पे साइडवेज हो सकता है, या फिर यहाँ से फ्रेशली वो नीचे आ सकता है। तीनों प्रोबेबिलिटी है। अच्छा, ये फोर आवर में होगा। वन आवर में अगर हम देखेंगे उतना कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है। फिफ्टीन मिनट पे जाकर देखेंगे तो चीजें समझ में आएगा। ये एरिया थोड़ा सा ऑर्डर ब्लॉक एरिया जैसा है, ये एरिया पूरा ऑर्डर ब्लॉक एरिया जैसा है, लेकिन इसके ऊपर जाके कैंडल क्लोज भी कर दिया है। तो कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं कि माइनर टीएफ में थोड़ा सा कैरेक्टर में चेंज हुआ है। तो कल को अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है तुरंत मैं शॉर्ट नहीं करूंगा, मैं थोड़ा वेट कर लूंगा। अगर मार्केट ऊपर आ सकता है तो ये इसके लिए एक लास्ट होप हो सकता है। लास्ट होप मतलब कहने का मतलब ये नहीं कि मार्केट का होप ही नहीं है, मतलब कल के लिए एक अच्छा होप हो सकता है यहाँ से रिवर्स कर जाए। इनकेस इसको तोड़ रहा है तो कहीं ना कहीं मार्केट जो डे लो है उसको भी तोड़ने का चांसेस हाई क्रिएट कर देगा। <laughs> एक्सक्यूज मी। तो कैसे हम ट्रेड करेंगे, इनकेस अगर कल Nifty फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन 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 होने के बाद नीचे आता है, मैं थोड़ा सा वेट करूंगा। ये एरिया मेरे लिए एक हडल हो सकता है, ये मैं वॉच जोन रखूंगा, बाई जोन नहीं है, वॉच जोन है। कौन सा लेवल हो जाएगा, लगभग 24,060 के आसपास। ये एरिया के आसपास से मुझे 15 minute setup, grab trap, SMT, sniper कुछ भी मिलेगा। मैं एक बार छोटा सा क्वांटिटी बाई कर सकता हूँ, थोड़ा नीचे का स्टॉप लॉस, ऊपर तक का फर्स्ट टारगेट, उसके बाद ट्रेल करता हुआ चलूंगा, ठीक है। Because यहाँ पे माइनर टीएफ में कैरेक्टर में थोड़ा चेंजेस हुआ है, वेयर अवर बैंक Nifty में नहीं हुआ है, Nifty में हुआ है। तो थोड़ा करेंगे भी तो हाफ क्वांटिटी पे करेंगे, because दोनों इंडेक्स अभी सिंक्रोनाइज नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा इनकेस फ्लैट ओपन होकर अगर नीचे आता है। इनकेस अगर फ्लैट ओपन होकर ऊपर जाता है, क्या हम इसके ऊपर निकलते ही बाई करेंगे? कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, बस थोड़ा टैक्टिकली बाई करना पड़ेगा। ये लेवल के ऊपर फिर से ऑल टाइम हाई के ऊपर निकलेगा, एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करेगा तो ही हम मानेंगे कल के लिए सिर्फ और सिर्फ buy, buy on dip, buy on dip. कहां तक का टारगेट, four twenty two thousand three hundred eighty, four hundred तक के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा। इनकेस अगर कल फ्लैट ओपन होता है, ऊपर जाता है, मैं थोड़ा वेट करूंगा, कैंडल क्लोज करेगा ऑल टाइम हाई के ऊपर, एक अच्छा खासा कैंडल क्लोज करेगा, अच्छा खासा कैंडल क्लोज करेगा, अच्छा खासा कैंडल क्लोज करेगा, तो जाने के बाद उसके ऊपर निकलेगा, कुछ क्वांटिटी ऐड करूंगा, डिप मिलेगा फिर और ऐड करूंगा। इस तरह से दो ढाई बजे तक मैं रख रख सकता हूँ। मार्केट अगर ट्रेंडिंग रह गया तो यहाँ तक जा सकता है। हालांकि इसका पॉसिबिलिटीज भी कम है, साइडवेज भी रह सकता है, मान के चलते फ्लैट ओपन हुआ, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, इसी रेंज में भी रह सकता है मार्केट आने वाले एक आध दिन, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा फ्लैट ओपन का। अब गैप अप और गैप डाउन देखिए, कल को ट्रेंडिंग मार्केट तभी होगा अगर कल मार्केट गैप अप ओपन होता है, तो गैप अप पे कल हमें मजा आने वाला है। अगर by chance all time high के ऊपर गैप अप मार्केट ओपन हो जाता है तो मार्केट खींच सकता है कहां तक, twenty two thousand, twenty four thousand four hundred के आसपास, ठीक है। इनकेस अगर कल मार्केट गैप अप ओपन होता है, वहां पे कल और शॉर्टिंग के बारे में मैं नहीं देखूंगा। अगर गैप अप ओपन होता है, छोटा सा लोअर टाइम फ्रेम में लिक्विडिटी मिल जाएगा, मैं बाई कर सकता हूँ। इनकेस फिफ्टीन मिनट सेटअप, देखिए फिफ्टीन मिनट सेटअप तो ऊपर के साइड पे नहीं होता है, लेकिन एक रिवर्स साइकोलॉजी, रिवर्स सेटअप भी होता है उसका, जो उसका ट्विन सेटअप है, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन अगर कुछ सेटअप मुझे मिलता है ऑल टाइम हाई के ऊपर गैप अप ओपन होने के बाद फिफ्टी परसेंट कंफर्मेशन आ जाएगा, मैं बाइंग साइड जा रहा हूँ, बाकी फिफ्टी परसेंट मेरा सेटअप पे मैं वेट कर लूंगा। एसएमटी हो सकता है, स्नाइपर हो सकता है, लिक्विडिटी हो सकता है, फिफ्टीन मिनट का जो ट्विन सेटअप है वो हो सकता है, बहुत सारा चीज हो सकता है, या फिर मान के चलते मोमेंटम को हम ट्रेल कर सकते हैं, या प्रॉपर कैंडल स्टिक का ऊपर निकला तो भी मैं बाई कर सकता हूँ, ठीक है। मतलब गैप अप अगर ओपन होगा ऑल टाइम हाई के ऊपर तो मैं बाइंग के साइड तक देखूंगा, ये एरिया तक का टारगेट। हाँ, अगर यहाँ पे रह गया तो मैं मुझे फोर्सफुली ऑप्शन को निकालना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा गैप अप पे। इनकेस बहुत बड़ा गैप अप कुछ नहीं कर सकते, ऑलरेडी मूवमेंट हो चुका है, मैं वहां पे इग्नोर कर दूंगा, सेकंड हाफ में देखूंगा। अच्छा, इनकेस अगर गैप डाउन ओपन होता है, कहां पे गैप डाउन ओपन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। गैप डाउन कहां पे ओपन होता है, अगर टू फोर जीरो सिक्स जीरो इसके नीचे गैप डाउन ओपन होता है तो मार्केट में एक फॉल हमें देखने को मिल सकता है। मैं बस वेट कर लूंगा, अगर अच्छा खासा bearish scenario open is equal to high मिल जाएगा तो मैं उसके नीचे निकलते ही शॉर्ट कर सकता हूँ। इनकेस अगर नहीं मिलता है और कोई डोजी टाइप का कैंडल आता है तो मैं उसका डे हाई का लिक्विडिटी का हंट करूंगा और फिर ये लगभग लगभग टू थ्री नाइन हंड्रेड नाइन्टी के आसपास तक फर्स्ट टारगेट, उसके बाद ट्रेल करता हुआ चलूंगा। इनकेस अगर गैप डाउन two four zero six zero के नीचे ओपन होता है। अच्छा, इनकेस अगर सामने टू फोर जीरो सिक्स जीरो के ऊपर ओपन होता है, ये एरिया के सामने same just like flat open होकर नीचे आने का सेटअप आएगा तो भी मैं बाई करूंगा। अगर सेटअप नहीं मिल रहा है, इसके नीचे कैंडल क्लोज भी कर रहा है तो मैं वेट कर लूंगा, थोड़ा सा प्राइस का बेंडिंग आ जाएगा, जैसे आ जाएगा डेलो को तोड़ रहा है वगैरह वगैरह, तो मैं वहां पे मार्केट को जाकर शॉर्ट कर सकता हूँ, ठीक है। ये हो जाएगा Nifty का सारा पॉसिबल सिचुएशंस। अब चलिए थोड़ा सा हम बैंक Nifty चेकआउट कर लेते हैं। बैंक Nifty में कहां कहां पे हम क्या ट्रेड कर सकते हैं। Just like Nifty, bank Nifty के अभी ऑर्डर ब्लॉक एरिया है, लेकिन Nifty ने एक माइनर टीएफ में उसको चेंज किया है कैरेक्टर को, लेकिन बैंक Nifty ने नहीं किया है। कौन सा, five two seven three five के आसपास का, ठीक है। यहाँ पे तो बहुत ज्यादा ट्रेडिशनल, मतलब बहुत ज्यादा कन्वेक्शनल चीजें हो रहा है। यहाँ पे इंड्यूसमेंट्स क्रिएटेड है, लिक्विडिटी क्रिएटेड है, ग्रैब्ड है, ऊपर भी नीचे भी, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन शो कर रहा है। नॉर्मली करता नहीं ऑर्डर ब्लॉक एरिया के सामने आके, बट कर रहा है। तो कल को कैसे मैं प्लान करूंगा बैंक Nifty में, just like Nifty, bank Nifty का अगर हम देखते तो ये जो ये जो प्रोजेक्शन होता है ये अभी भी अभी भी just like Nifty bank Nifty में भी बाकी है, ऐसा हुआ नहीं है कि हो चुका है। लगभग साढ़े पांच परसेंट बैंकिंग के हिसाब से साढ़े पांच परसेंट जैसे तोड़ा, कहां से तोड़ा, प्रॉपरली तोड़ा यहाँ से, तो साढ़े चार, साढ़े पाँच परसेंट लगभग लगभग चार परसेंट उनतीस का फोर पॉइंट टू नाइन का इसका हाई है, साढ़े पाँच लगभग वो जा सकता है फिफ्टी फोर थाउजेंड के आसपास या fifty three thousand eight hundred के आसपास जा सकता है। अगर अगर कल को वो स्ट्रेंथ शो करता है तो उसके पास एक पेंडिंग जगह है। अच्छा, पहली बात।
दूसरा बात क्या है, और, और एक चीज़, ये जो मैं रेंज आपको दिखा रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कि जाएगा ही जाएगा, क्यों जाएगा ही जाएगा ये ऐसा नहीं है। मेरी बात सुनिए, कितना पॉइंट का यहाँ पे था, साढ़े पाँच परसेंट, पाँच परसेंट, तो डाउन साइड में क्या पाँच परसेंट तक वो जा पाया? नहीं, थ्री पॉइंट सेवन फाइव ही गया है, ठीक है। Similar kind of story Nifty में कितना था, Nifty में था हमारा लगभग लगभग फोर पॉइंट सेवन परसेंट के आसपास, क्या वो नीचे की तरफ फोर पॉइंट सेवन जा पाया? नहीं, कितना जा पाया? लगभग थ्री पॉइंट एट। तो ऐसा नहीं है कि जाएगा ही जाएगा, this is a probability and there is a chance. अगर वहां पे हमें अच्छा खासा रिवर्सल साइन मिल जाता है, अगर अच्छा खासा रिवर्सल साइन मतलब क्या है, साढ़े पाँच परसेंट जो इसका रेंज का टारगेट है उसको करने से पहले अगर Nifty डे टाइम फ्रेम में एम पैटर्न बना देता है और लास्ट वाला कैंडल अच्छा खासा बेरिश है, तो हम और बाइंग साइड में क्यों सोचेंगे, वो तो फिर रिवर्सल की ले ही आ रहा है, है ना। तो यही सारा चीजें जो आपको प्रोबेबिलिटी आपको बचा देगा, ठीक है। अच्छा, तो डेली में हमें पता चल गया फोर आवर में उतना कुछ हमें दिख नहीं रहा है। वन अगर हम देखते हैं तो हाँ ऑब्वियसली वन आवर में भी यहाँ पे कैरेक्टर में चेंज हुआ है। तो अगर हम वन आवर का टाइम जो कैरेक्टर है उसको अगर मैप करते तो यहाँ पे दिलचस्प सिनेरियोज होने वाला है। वन आवर के हिसाब से अगर हम मैप करते तो मेजर ओबी खड़ा हुआ है लगभग 53,000 के आसपास और लोअर टाइम फ्रेम के हिसाब से 52,730 के आसपास। तो 300 350 पॉइंट का एक डिफरेंस आ जाता है जो कल के लिए बहुत इंपॉर्टेंटली प्ले करने वाला है। अच्छा, 15 मिनट पे जाएंगे, कैसे ट्रेड करेंगे? अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होकर ऊपर जाता है, ये ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलते ही मैं बाई नहीं करूंगा, मुझे एक प्राइस एक्शन चाहिए। मतलब अगर ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है तो मैं बाई कर लूंगा। कहां तक के लिए? 53,000 तक का टारगेट। उसके बाद यहां से मैं दबा के शॉर्ट करूंगा, सिंपल एज that, क्योंकि ये मेजर ऑर्डर ब्लॉक का मतलब मेजर टाइम फ्रेम का एक ऑर्डर ब्लॉक होगा, ये माइनर टाइम फ्रेम का है। ओके, ये हो जाएगा इनकेस फ्लैट ओपन के ऊपर का। फ्लैट ओपन के ऊपर गया, इसी रेंज में रहेगा, प्लान वही रहेगा, मुझे एक प्राइस एक्शन चाहिए, एक प्राइस एक्शन चाहिए तो मैं कर सकता हूं, ठीक है। इनकेस अगर प्राइस एक्शन नहीं आया और यहां से मुझे लिक्विडिटी ग्रैब मिल गया five two three seven seven three five के आसपास और वहां पर Nifty भी वाइस वर्सा, वहां पे Nifty भी कहीं ना कहीं वीकनेस शो कर रहा है, तो मैं five two seven three five के आसपास से भी मार्केट को एक बार शॉर्ट कर सकता हूं। लेकिन याद रखिए यहां से शॉर्ट करने के लिए मुझे लिक्विडिटी ग्रैब ही चाहिए, अगर या फिर एक बुल ट्रैप चाहिए। लेकिन अगर ऐसा हो गया मार्केट ऊपर गया ऊपर गया, यहाँ पे एक कैंडल क्लोज कर गया और फिर यहाँ पे फिर ऊपर जाके फिर नीचे आ रहा है, तो मैं और शॉर्ट नहीं करूंगा, तो मैं वहां पे शॉर्ट नहीं करूंगा, फिर वहां पे शॉर्ट करने का फायदा नहीं होगा। मार्केट क्या करेगा, नीचे तो आएगा, खींच देगा, मतलब एक साइडवेज हो जाएगा, वो ऑर्डर ब्लॉक का वो प्ले आउट अच्छी तरीके से होगा नहीं। तो प्ले आउट के लिए मुझे चाहिए यहां से लिक्विडिटी ग्रैब, वो भी जल्दी जल्दी हो सके और अच्छी बात है, या फिर एक कन्विक्शनल बुल ट्रैप। ओके, ये हो जाएगा फ्लैट ओपन के ऊपर का। इनकेस मार्केट फ्लैट ओपन के नीचे आता है तो मैं कैसे ट्रेड करने वाला हूं? अगर मार्केट फ्लैट ओपन के नीचे आता है तो यहां से मार्केट एक बार बाइंग सिनेरियो पे आ सकता है, लेकिन सब्सटीट्यूट मतलब एक साथ जो दोनों इंडेक्स है उनको सिंक्रोनाइज्ड होना पड़ेगा। Nifty भी थोड़ा स्ट्रेंथ दिखाएगा तो मैं बाई कर सकता हूं, because ये अगर हम और ज्यादा वर्किंग रेंज को निकाल लेंगे छोटा तो यहां से एक बार बाइंग के बारे में हम सोच सकते हैं। लेकिन वही बात है, ज्यादा मोमेंटम हमें शायद ना मिले एज एन ऑप्शन बायर, हमें ये भी देखना पड़ेगा। लेकिन ये जोन के आसपास आके अगर रुक रहा है, लिक्विडिटी ग्रैब्स हो रहा है, लिक्विडिटी मुझे मिल रहा है, तो मैं एक बार क्वांटिटी से छोटा क्वांटिटी से बाई कर सकता हूँ इनकेस अगर फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है। अच्छी और अच्छी बात होगा, नीचे आया, यहाँ से रिएक्शन आया, फिर तोड़ रहा है, फिर तो एकदम सोने पे सुहागा, मैं यहाँ पे शॉर्ट कर दूंगा फिफ्टी टू थाउजेंड तक का टारगेट के लिए, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा फ्लैट ओपनिंग का सिनेरियो। अब गैप अप और गैप डाउन, इनकेस अगर गैप डाउन ओपन हो रहा है, ये एरिया के नीचे जस्ट लाइक Nifty कैंडल अच्छा रहेगा, कैंडल के नीचे निकलेगा तो मैं शॉर्ट कर सकता हूँ, कैंडल अच्छा नहीं रहेगा तो मैं लिक्विडिटी पे शॉर्ट करूंगा, या जब तक रेंज बना के लिक्विडिटी ना लेता तब तक मैं कुछ नहीं करूंगा, उसके बाद शॉर्ट करूंगा, ठीक है। अगर गैप डाउन यहाँ पे ही होता है, छोटा क्वांटिटी लिक्विडिटी ग्रैब मिल गया, मैं बाई कर सकता हूँ क्लोजिंग प्राइस का टारगेट के लिए। उसके बाद मैं सब्सिक्वेंटली वहाँ पे प्लान करूंगा कि क्या प्राइस एक्शन आ रहा है, कहाँ पे लिक्विडिटी बन रहा है, कहाँ पे स्ट्रक्चर्स बन रहा है, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा गैप डाउन, बहुत बड़ा गैप डाउन इग्नोर कर दूंगा, सेकंड हाफ में देखूंगा। अब अगर गैप अप ओपन होता है, कहाँ पे ओपन होता है, five two seven three five के ऊपर अगर गैप अप ओपन होता है, ये कंप्लीटली वॉइड है, फिफ्टी थ्री थाउजेंड तक बैंक Nifty एक बहुत स्मूथली जा सकता है, जैसे Nifty भी एक दो ढाई सौ पॉइंट जा सकता है। हो सकता है bank Nifty fifty three thousand की जगह पे fifty three thousand two hundred तक जाके फिर आ जाए, because इस तरह का मोमेंटम पे हम बोल नहीं पाएंगे। तो अगर गैप अप ओपन होता है तो ही ट्रेंडिंग डे हमें देखने को मिल सकता है। Nifty बैंक Nifty दोनों में मैं फोकस करूंगा। In case gap up open होता है five two seven three five के ऊपर और एक कैंडल क्लोज कर देता है, उसके ऊपर जैसे निकलता है मैं बाई करूंगा, प्राइस एक्शन आएगा मैं बाई करता रहूंगा, डिप में मैं बाई करता रहूंगा, day local S L fifty three thousand तक का target, simple as that. Okay, बहुत बड़ा गैप अप इग्नोर कर दूंगा, कोई वहां पे मतलब कुछ कर ही नहीं सकता हूं। हाँ, एक और चीज हो सकता है, मान के चलते फिफ्टी थ्री थाउजेंड के आसपास गैप अप ओपन हुआ और मुझे रिजेक्शन मिल गया, तो ऑफकोर्स मैं वहां पे शॉर्ट करूंगा, डे हाई का एसएल कहीं ना कहीं ये एरिया तक का टारगेट के लिए, ठीक है। अच्छा, एक और चीज हो सकता है fifty two thousand seven thirty five के आसपास नीचे गैप अप ओपन हुआ, प्लान सिंपल रहेगा, अगर प्राइस एक्शन आएगा तो मैं बाई कर सकता हूं, अगर बुल ट्रैप या लिक्विडिटी मिलेगा तो मैं शॉर्ट कर सकता हूं, कुछ भी मिल जाएगा अच्छा खासा मैं वहां पे उस तरह से प्लान कर सकता हूं, ठीक है। लेकिन एक हाई, एक, एक हाई इंटरेक्टिव जोन होने वाला है, कुछ ना कुछ बनने वाला है अगर five two seven three five के आसपास ओपन होता है। चलिए, ये हो जाएगा सारा पॉसिबल सिचुएशंस बैंक Nifty और Nifty के लिए। इसके बाहर का कुछ भी आएगा मैं ट्रेड नहीं करूंगा, और मैं फिन Nifty को भी इग्नोर करता हूं, मैं उतना फिन Nifty में एक्सपायरी में ट्रेड नहीं करता हूं। मैं भी आपसे यही सलाह करूंगा, हर पाँच दिन में अलग अलग एक्सपायरी, हर पाँच दिन में अलग अलग इंडेक्स से ट्रेड करने से अच्छा है एक या दो के साथ आप संबंध बना के रखिए, बहुत अच्छा खासा आपको वो प्रॉफिट हो या लॉस हो जो भी हो, एक अच्छा खासा आपको रिवॉर्ड देके जाएगा। चलिए वीडियो को यहाँ पे खत्म करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में INSTAGRAM TELEGRAM का लिंक दिया हुआ है। लाइव बैच का जो अपडेट है वो पूरा आ चुका है, आप जाके WEBSITE पे चेक कर सकते हो। फिफ्टीन July से लाइव बैच शुरू होने वाला है। मैं फिर से बताऊंगा, जिनके पास गीता वन पॉइंट ओ नहीं है आप लोग इसको मत लीजिए, आप लोग समझ नहीं पाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर आपके पास गीता वन पॉइंट ओ तो then of course you should check it out, because यहाँ पे आपका डर, फेयर ऑफ लॉसेस, फोमोस, जो भी ओवर ट्रेडिंग होता है, जो भी आपका ग्रीड्स रहता है, जो भी, जो भी गलत डिसीजन हम लाइफ ट्रेडिंग में लेते हैं वो सब दूर होने वाला है। और इनकेस अगर आप एकदम बिगिनर हो तो आप फिलहाल मत कीजिए, आपको किसी भी कोर्स की जरूरत नहीं है फिलहाल। आप थोड़ा लेवल्स देखिए, थोड़ा बहुत पैसा कमाइए, मार्केट पे रहिए, उसके बाद मतलब पैसा कमा के उसी पैसों से अपने आप को बनाने की कोशिश कीजिए। चलिए वीडियो को यहाँ पे खत्म करेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर चेकआउट कीजिए, INSTAGRAM पे बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं डालता रहता हूँ, बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को, और बाकी सारा लिंक्स भी नीचे दिया हुआ है। चलिए टेक केयर, बाय बाय, तब तक के लिए ट्रेड स्मार्टली।